Hello students, I, Aarti M. Welcome you all to yet another session of English worksheet number 22 dated 14 December 2020. The topic of today's worksheet is ashes that made trees bloom. Students, आपको एक पारग्राफ दिया हुआ है और उसमें से आपको कुछ कोश्चन्स पूचे हुए हैं. पहले हमने कोश्चन्स पारग्राफ पढ़ना है और फिर उन कोश्चन्स के आंसर देना है. तो लेट मी रीड दे पारग्राफ फर्स्ट उससे पहले हम यह फन फाक्ट पढ़ लेते हैं. देखो यहाँ पे लिखा हुए ना फन फाक्ट हम यह पढ़ते हैं. Do you know that people in various countries have different ways of eating like in India we like to eat with hands or spoon. Similarly, people in Japan use chopsticks. कह रहा है कि आपको पता होगा सबकी खाना का धंग अलग-अलग होता है. जैसे हम हाथ से रोटी खाते हैं या चमत से खाना खाते हैं. जापान में लोग जो हैं वो चॉपस्टिक्स यह देखो यह वाली हैं चॉपस्टिक्स जो ऐसे से करके होती हैं. तो वो चॉपस्टिक्स से खाना खाते हैं. तो लेट एस रीद पैसेज. हम अब पैसेज पड़ेंगे बच्छो. In the good old days of the Damians, there lived an old couple whose only pet was little dog. Having no children, they loved it as though it was a baby. The old dame, they made it a cushion of blue crepe and at mealtime, muko for that was its name and would sit on it as snug as any cat. आप देखो क्यों होता हैं. पहले के जमाने में, old couple जो था, उनके पास एक पैट था, एक little dog था. जो कि उनके कोई बच्चे नहीं थे, इसलिए वो उसको एक baby की तरीके से पालते थे. उन्होंने उसके लिए एक blue crepe का cushion बनाया था, जिस पे उसका नाम के रखा थे, उन्होंने मुको. मुको को जो था, वो cushion बिचा के दिया, जिस पे वो cat की तरीके से बैच जाता था. The kind people fed the pet with the titbits of fish from their own chopsticks and all the boiled rice it wanted. Thus, treated the dumb creature, loved its protectors like as being with a soul. आप क्या हुआ? लोग उसको खाना दे देते थे, उसको फीड करते थे, क्या फीड करते थे? छोटे चोटे टुकडे, फिश के, चॉपस्टिक से डाल देते थे, या फिर boiled rice डाल देते थे, जो भी वो चाहता था, उसको खिला देते थे. The old man, being a rice farmer, went daily with hoi and spade in the field, working hard from morning until Oteno Sama, as the sun is cold, has gone down behind the hills. जो old man था, वो एक rice farmer था, और वो क्या करता था? अपने hoi और जो spade होता है, उसको ले के, ये देखो, ऐसे होता है न, उससे फावडा कहते हैं जिससे, और कुदाली को ले के, वो fields को, के अंदर, वो करता था, उगाता था, और शाम तक काम करता था, जब तक की दिन न ड़ल जाया, सुबह से ले के, दिन जब तक ने ड़ल जाता था, तब तक को काम करता रहता था. Every day, the dog followed him to work, never once harming the white heron that jumped in the footsteps of the old man to pick up the worms, अब वो क्या करता था, कि वो किसी को भी नुक्सान ने पहुचाता था, जब की वहाँ पर एक heron आता था, जो की white color का था, और वो वहाँ पर आके worms खाता था, उनकी रस्ते में आके खाता था, तब भी वो जो dog था, उसको कुछ ने करता था. For the old fellow was patient and kind to everything that had life and often turn up a sword on purpose to give food to the birds. अब क्या हुआ? क्योंकि यह जो old man था, यह बहुत शांती प्रे था, और इसमें बहुत patience थी, समता थी, जिससे यह जो भी काम करता था, उसका purpose जो था, food का, provide करने का, वो birds को भी food provide करता था. Let us see, अब हमने समझ लिया कि paragraph क्या है, तो अब जल्दी से हम question answers करते हैं. Question number one है, हमें match the falling करना है, तो हमें यह यहाँ पर देखो, दे रखा है, question number first, match the falling word meanings with the corresponding pictures, अब हैं यहाँ पर हमें words दे रखे हैं, और उसके meanings भी दे रखे हैं, उसके साथ साथ, और यहाँ पर हमें pictures दे रखे हैं, अब यहाँ लिखा है, Demineus, यानि की Lord को कहते हैं, जो कि हमारा यह वला है, ठीक है, फिर है, O is a spade, a long handle gardening tool, यह है हमारा spade, और O Tannu, Sama, यानि another name for son, यानि इसका हमने match कर दिया, यह, तो यह हमारी matching हो गई, जिसको हम यह लिख सकते हैं, कि one जो है, यहाँ पर है, two जो है, हमारा यहाँ पर है, और three हमारा यहाँ पर है, चीक है, अब हम question number two देखते हैं, बच्चों, Read the following passage and answer the following question, question number first, whom did the old couple love, love करता था किसको, देखो little dog लिखा है ना यहाँ पर, pet was a little dog, यह देखो only pet was a little dog, तो यानि हम से जब option पूछा हुआ है, कि a, cat थे dog था, या फिर sheep यह children, तो हमें पता है, वो कौन था dog था, तो इसका answer हो जाएगा, b, फिर है, then made it, second, then made it a cushion off, अब cushion जो बनाया था, उसके बैटने के लिए, वो कौन से color का था बच्चों, वो blue crepe का था ना, देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है, they made a question of blue crepe, लिखा ना blue crepe, तो यह हमारा answer हो जाएगा, और हम इसको tick कर देंगे, तो हमारा answer हो गया, a, question number two का answer हमारे पास हो गया, a, फिर है question number three, what was the name of the pet, उसका नाम क्या था, मुको था ना, देखो, यहाँ पे लिखा है मुको, meal time, यह देखो, meal time मुको, मुको, उसका नाम था, मुको, तो हम यह वला option टिक कर देंगे, जो कि हमारे पास, d option में है, तो इसका answer हो जाएगा, d, तो हमने देख लिया, इसका answer हमारा, जो है, वो है, b, इसका answer हमारा, a है, और last वाले का answer, question number third का answer, d है, थीक है, तो बच्चों, यह थी हमारे आज की work sheet, hope आपको अच्छे से समझ आयोगी,